मैं हूं नफीसा खान और आप सुन रहे हैं FilmiBeat. Ajay Devgn की Baadshaho का कास्ट कंफ्यूजन आखिरकार खत्म होता दिख रहा है और अगर खबरों की माने तो Milan Luthria ने फिल्म के लिए Aishwarya Rai को अप्रोच किया है। गौरतलब है कि ऐश्वर्या और Ajay Devgn की टीम हमेशा धमाकेदार रही है। हम दिल दे चुके सनम, खाकी, रेनकोट, हम किसी से कम नहीं जैसी फिल्मों में काम करने के बावजूद उनकी जोड़ी के पोटेंशियल को किसी ने धमाकेदार तरीके से पर्दे पर नहीं उतारा। इसलिए Milan Luthria चाहते हैं कि ऐश और अजय को ब्लॉकबस्टर कपल के रूप में पेश किया जाए। फिल्म की बाकी कास्ट फाइनल हो चुकी है और माना जा रहा है कि Aishwarya Rai भी इस प्रोजेक्ट में काफी दिलचस्पी लेती दिख रही हैं और इस फिल्म के लिए वो हाँ ही कहेंगी। वैसे भी फिल्म की कहानी इतनी जबरदस्त है कि इसे ना कहने का सवाल ही नहीं उठता। वहीं दूसरी तरफ फिल्म के लिए पहले Kareena Kapoor, Priyanka Chopra को अप्रोच किया गया था, पर उन्होंने इस फिल्म को करने से मना कर दिया। चलिए इस फिल्म के बारे में थोड़ी और भी ज्यादा डिटेल से बातें कर लेते हैं। आपको बता दें कि इस फिल्म में ऐश्वर्या एक राजस्थानी राजकुमारी का किरदार अदा करेंगी। इस फिल्म की कहानी राजस्थान के सेटअप पर बनी इमरजेंसी के दौरान की कहानी है और इसमें सत्तर के दशक का पूरा फील लाने की कोशिश की जा रही है। फिल्म की हर डिटेल पर काम बारीकी से किया जा रहा है। इस फिल्म में विद्युत होंगे पैरेलल लीड। हालांकि फिल्म में विद्युत का किरदार नेगेटिव है या पॉजिटिव, ये कहना जरा मुश्किल है, लेकिन उनका पैरेलल लीड फाइनल है। हो सकता है कि फिल्म के मेन विलन विद्युत ही हों। इसके अलावा फिल्म में पुलकित सम्राट, जॉनी लीवर और राजपाल यादव कॉमेडी की डोज देंगे, तो वहीं राहुल देव भी फिल्म का हिस्सा होंगे। उम्मीद की जा रही है कि ये फिल्म 2017 Republic Day के मौके पर रिलीज होगी और फिल्म में पूरा देशभक्ति वाला फील होगा। चलिए हम इंतजार करेंगे इस फिल्म का और साथ ही साथ अजय और ऐश्वर्या की जोड़ी को एक बार फिर से सिल्वर स्क्रीन पर देखने का। फिलहाल इसी खबर के साथ FilmiBeat में बस इतना ही।